नमस्कार बच्चों, कैसे हैं? एक बार फिर से UCI KARALA LIVE पर आप लोगों का स्वागत है बच्चों। आज की जो वीडियो बच्चों शूट हो रही है, इसमें हम लोग बात करेंगे फरवरी महीने के अत्यंत महत्वपूर्ण करंट अफेयर या समसामयिक प्रश्नों की, जो आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में बच्चों आप लोग लगातार हम लोगों के साथ जुड़े रहिए और बिल्कुल पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। जहां पर आपको जो क्वेश्चन दिखेंगे उसको नोट करते जाइएगा और साथ में आंसर भी आप देने की कोशिश करिएगा। बच्चों तो हम लोग अब यहाँ पे शुरू करते हैं फरवरी महीने का करंट अफेयर और इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन हम लोग लेकर आए हैं, बहुत बड़ी एक राजनीतिक उठापटक हुई है हमारे स्टेट झारखंड में। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने बच्चों जो दिख रहा है, क्वेश्चन ये है कि झारखंड का नया मुख्यमंत्री कौन होगा। तो देखिए, जब मैं इस क्वेश्चन को टाइप कर रहा था तो उस समय तो ये सब घटनाक्रम चल रहा था। तो अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि झारखंड में एक नए मुख्यमंत्री बन चुके हैं। अब उनका नाम क्या हेमंत सोरेन है, चंपई सोरेन है, सीपी राधाकृष्णन है या उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो जितने बच्चे अगर करंट अफेयर के साथ जुड़े हैं, लगातार न्यूज़पेपर टीवी देख रहे हैं, उनको पता होगा कि झारखंड का जो नया मुख्यमंत्री नियुक्त हुआ है वो है चंपई सोरेन। और ये जो चंपई सोरेन है ये झारखंड मुक्ति मोर्चा, झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से संबंधित हैं या इस पार्टी के विधायक हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी जो है कि 1973 में स्टैब्लिश किया गया था और इस पार्टी को बनाने वाला जो व्यक्ति था उसका नाम था शिबू सोरेन, जो कि ऑलरेडी झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इन्हीं के लड़के थे हेमंत सोरेन, जो झारखंड में मुख्यमंत्री के पद पर बने हुए थे। अब झारखंड में होता क्या है बच्चों कि इस हेमंत सोरेन पर जमीन के जो बिक्री वगैरह से लेकर संबंधित मामले थे उसमें भ्रष्टाचार का आरोप लगता है और इस भ्रष्टाचार के आरोप में ईडी इनको गिरफ्तार कर लेती है। तो ईडी जब गिरफ्तार करती है तो फिर इनको अपने सीएम पद से या मुख्यमंत्री पद से त्यागपत्र देना पड़ता है और इनकी जगह पर किसी अन्य व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाना पड़ता है। अब ये क्या करते हैं कि अपनी ही पार्टी के चंपई सोरेन को इस पद के लिए आगे लाते हैं और फाइनली ये अपना बहुमत भी झारखंड विधानसभा में सिद्ध कर चुके हैं और वर्तमान में झारखंड की कमान चंपई सोरेन संभाल रहे हैं। झारखंड के बारे में बच्चों कुछ चीजें आप अपने स्टैटिक जीके के लिए क्लियर कर लीजिएगा, रेडी कर लीजिएगा। झारखंड के बारे में सबसे पहली चीज आप ये जान लो कि झारखंड का एक नए राज्य के रूप में गठन 15 नवंबर सन 2000 को हुआ था। तो झारखंड अभी बहुत पुराना स्टेट नहीं है, नया नया स्टेट है। 15 नवंबर 2000 को यह भारत का एक नया राज्य बना था और ये जो झारखंड था वो बिहार से अलग होकर बना था बच्चों। तो बिहार का ही एक हिस्सा था पहले झारखंड, लेकिन बिहार को अगर आप ज्योग्राफिकली देखें तो बिहार के दो पोर्शन हैं। एक बिहार का वो पोर्शन जो मैदान में आता था, जिसमें गंगा नदी का मैदान होता था और उसकी सहायक नदी का मैदान होता था, और दूसरा जो एरिया होता था वो थोड़ा जंगल से संबंधित होता था, जो पठारी एरियाज में आते थे। तो जंगल या पठारी एरियाज में होने के कारण यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत कम थी और मैदानी एरियाज में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थी। लेकिन इस जंगल या पठारी क्षेत्र में खनिज का बहुत बड़ा भंडार था। तो पूरे बिहार की इनकम इस एरिया से हो रही थी, लेकिन डेवलपमेंट इस एरिया में जा रहा था। तो ये जो पठारी या जंगली क्षेत्र के लोग थे, ये लोग लगातार इस डिमांड में आने लगे कि हमको बिहार से अलग करके एक नया राज्य बना दो। और उसी नया राज्य को बनाने के लिए इन्होंने एक पार्टी भी बनाई थी जिसका नाम था झारखंड मुक्ति मोर्चा, और ये लगातार आंदोलन करते रहे और फाइनली 15 नवंबर 2000 को बिहार से अलग कराकर एक नया राज्य बना ही लेते हैं जिसका नाम होता है झारखंड। और झारखंड की बच्चों जो राजधानी है उसका नाम रांची है। झारखंड का एक बहुत फेमस शहर है जमशेदपुर, बहुत पेपरों में पूछता है। जमशेदपुर में टाटा स्टील की कंपनी है जो भारत में सबसे ज्यादा स्टील प्रोड्यूस करती है। तो जमशेदपुर स्टील प्रोडक्शन में इतना आगे है कि हम लोग जमशेदपुर को भारत का पिट्सबर्ग कहते हैं। कई बार क्वेश्चन पूछता है कि भारत का पिट्सबर्ग किसको कहा जाता है, तो बच्चों वो है जमशेदपुर। इसके अलावा एक क्वेश्चन और आता है कि जो झारखंड का जंगली या पठारी एरिया है जिसको हम छोटा नागपुर का पठार कहते हैं, ये जो छोटा नागपुर का पठार है बच्चों, ये पूरे भारत में सबसे ज्यादा मिनरल स्टोरेज के मामले में जाना जाता है। पूरे इंडिया का मोस्टली जो मिनरल्स हैं या मैक्सिमम मिनरल्स हैं वो झारखंड स्टेट के पास स्टोर है। और झारखंड का कौन सा एरिया? छोटा नागपुर पठार। तो इसीलिए छोटा नागपुर पठार को कहा जाता है भारत का रूर। तो ये भारत का रूर कहलाता है। तो बच्चों ये करंट अफेयर का आज का पहला क्वेश्चन था। बहुत सारी चीजें हम लोगों ने इसमें जाना। आप मेन क्वेश्चन याद रखिएगा, जो झारखंड के नए मुख्यमंत्री बने हैं उनका नाम है चंपई सोरेन। बच्चों अब अगला क्वेश्चन जो आपके सामने दिख रहा है बोर्ड पर, ये क्वेश्चन है कि किस राज्य ने 2024 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी की है। तो पहले तो आप यहां पर यह जान लेना कि जो खेलो इंडिया गेम्स आयोजित हुए हैं ये 2024 में तो आयोजित हुए हैं, लेकिन ये एडिशन 2023 का है। पहले तो आप ये जान लो कि खेलो इंडिया मोदी सरकार ने एक प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है और इसका मेन उद्देश्य यही है कि जो दूर दराज या रिमोट एरियाज, ग्रामीण एरियाज, गरीब बच्चे जो बड़े प्लेटफॉर्म पे नहीं आ पा रहे हैं या बड़े स्तर पे अपनी प्रतिभा नहीं दिखा पा रहे हैं, उनको यहाँ से मौका दिया जाएगा। खेलो इंडिया के कई वर्जन जो है कि भारत में आयोजित किए जाते हैं, जैसे खेलो इंडिया के यूनिवर्सिटी गेम्स होते हैं, जैसे खेलो इंडिया के विंटर गेम्स होते हैं, जैसे खेलो इंडिया का एक बड़ा ही पॉपुलर है यूथ गेम्स, ये जो अभी हम जिस गेम्स की बात कर रहे हैं। तो खेलो इंडिया के कई सारे वर्जन है, इसमें हम यूथ वर्जन जो है कि सबसे ज्यादा पॉपुलर है बच्चों, तो ये क्वेश्चन में भी आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स पहली बार 2018 में आयोजित किया गया था। फिर 2018 के बाद ये हर लगातार आयोजित हो रहे हैं, हर साल आयोजित हो रहे हैं। इस बार खेलो इंडिया 2023 का आयोजन किया गया और इसका जो बच्चों आयोजन किया गया 23 का, 2023 का आयोजन ये जो है कि जनवरी महीने में किया गया था। तो जनवरी महीने में ये किया गया था, इसीलिए हम लोग इसको फरवरी के करंट अफेयर में इंक्लूड करके बता रहे हैं। जनवरी के लास्ट में ये खत्म हुआ था तो फरवरी महीने का ये करंट अफेयर बन जाता है। अब आप ये देख लो कि यहां पर इन्होंने पूछा कि इस यूथ गेम्स का आयोजन कहां पर होता है। तो अगर हम यहां पर देखें बच्चों इस खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन के बारे में, तो आपके सामने ऑप्शन है महाराष्ट्र है, हरियाणा है, तमिलनाडु है और कर्नाटक है। तो इसका जो सही आंसर है बच्चों वो तमिलनाडु है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में 23 का एडिशन जो है, ये है तो एडिशन 23 का, लेकिन 24 में आयोजित हुआ है, तो ये आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। अब इसके बारे में कुछ चीजें और आप यहां पे समझना कि जो खेलो इंडिया गेम्स है, देखिए थोड़ा इसके बारे में मैं यहां पे डिटेल आपको दे रहा हूं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024, लेकिन मैं यहां बार-बार कह रहा हूं कि ये डेट है बच्चों, कंफ्यूज नहीं होना है। एडिशन अगर बात करेगा तो एडिशन में ये है 2023 का, तो ये 2023 जो हुए हैं ये 19 जनवरी से या 19 जनवरी से 31 जनवरी के बीच में आयोजित किए गए। इसका जो आयोजन स्थल रहा जहां पर इसको होस्ट किया गया इस गेम्स को, वो तमिलनाडु में। और तमिलनाडु के चार इंपॉर्टेंट सिटीज चेन्नई, मदुरई, त्रिची और कोयम्बटूर, तो चार इंपॉर्टेंट सिटीज में। अच्छा, यहाँ पे ये सिटीज भी कंसीडर करना इसलिए जरूरी है क्योंकि अभी कुछ महीने पहले खेलो इंडिया का यूनिवर्सिटी गेम्स हुआ था बच्चों, और जो ये यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में हुए ये इस बार यूपी में हुए और यूपी में जब हुए तो यूपी के ये चार शहरों में ये भी हुए थे। और यूपी के वो चार शहर कौन कौन से थे? वाराणसी था, गोरखपुर था, लखनऊ था और नोएडा था। तो ये चार शहरों में हम लोगों ने यूनिवर्सिटी गेम्स खेलो इंडिया का कराया था यूपी के। और खेलो इंडिया का यूथ गेम्स हम लोगों ने तमिलनाडु के चार शहरों में कराया हुआ है। अब यहाँ पर एक चीज और देखिएगा कि इस गेम में जो फर्स्ट पोजीशन हासिल किया है, जो सबसे ज्यादा पदक जीतने वाला स्टेट है, वो हमारा महाराष्ट्र है। तो महाराष्ट्र इस पूरे इवेंट में, पूरे गेम्स में पहला पोजीशन पे रहा। इसके अलावा देखिए, मैं यहाँ पे बार-बार बात कर रहा हूं कि यह एक केंद्र सरकार का पहल है और ये इस बार का छठा संस्करण है। तो 2023 जब छठा संस्करण है तो पहला संस्करण हुआ था 2018 में, फिर 2019 में, फिर 2020 में, फिर 2021 में, फिर 2022 में, और अभी इस बार जो हुआ है, जो एडिशन 2023 का है, वो छठा संस्करण है। तो ये इस बार का छठा संस्करण है, ये भी याद रखिएगा। इसमें छियालीस स्पोर्ट्स कंपटीशन या छियालीस प्रकार की खेलों को शामिल किया गया और 5600 से ज्यादा प्लेयर्स या एथलीट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया। और, और भी इसके बारे में चीजें हैं बहुत सारी, आप अलग से भी पढ़ लीजिएगा। खेलो इंडिया के बारे में इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। तो खेलो इंडिया बच्चों, जो अगला क्वेश्चन है फरवरी currentaffairs में, विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2024 का विषय बताना है बच्चों। तो सबसे पहले तो आप ये जान लो कि ये जो विश्व आर्द्र भूमि 2024 है, जो इसका विषय है इस बार, इसका है wetlands and human well being. तो एक सेकंड बच्चों, यहां पे आप देखना, विश्व आर्द्र भूमि 2024 का जो विषय है उसको हम लोगों ने इस बार रखा है वेटलैंड्स एंड ह्यूमन बीइंग या ह्यूमन वेलफेयर। तो सबसे पहले तो आप ये जान लो कि वेटलैंड्स होते क्या हैं, और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे इकोसिस्टम या पर्यावरण के लिए। तो आप पहले तो ये जान लीजिए कि वेटलैंड्स या आर्द्र भूमि वे क्षेत्र होते हैं या वे छिछले जलीय क्षेत्र होते हैं जहां पर साल के कुछ महीने या पूरे साल पानी जमा रहता है। तो पहली चीज यहां पे एकदम ध्यान से समझना कि आर्द्र भूमि का मतलब है जलीय क्षेत्र।
और ये जो जलीय क्षेत्र होगा ये बहुत ज्यादा गहरा नहीं होना चाहिए, ये छिछला जलीय क्षेत्र होना चाहिए। छिछला क्षेत्र का मतलब होता है कि यहाँ पर जो जैसे बहुत सारे जो इन्वायरमेंटल साइंटिस्ट हैं वो मानकर चलते हैं कि सिक्स मीटर के आसपास इसकी गहराई होनी चाहिए। और भी इसको आगे भी हम बढ़ा सकते हैं, लेकिन एक आदर्श जो आर्द्रभूमि क्षेत्र होता है उसकी जो गहराई होती है वो मैक्सिमम छह मीटर के आसपास होनी चाहिए। तो इससे यह एक छिछला जलीय क्षेत्र बन जाता है। और यहाँ पे जो वाटर स्टोर होगा इस क्षेत्र में, यानी जो पानी जमा होगा वो वर्ष भर भी हो सकता है या वर्ष के कुछ महीनों में भी हो सकता है। तो इन्हीं क्षेत्रों को हम लोग कहते हैं आर्द्र भूमि। और आर्द्र भूमि हमारे लिए अब इंपॉर्टेंट क्यों है, इनका महत्व क्या है बच्चों? तो आर्द्र भूमि का जो सबसे ज्यादा महत्व है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आर्द्र भूमियों के महत्व में हम लोग अगर बात कर रहे हैं तो ये पृथ्वी की किडनी कहलाती हैं। इनको हम कहते हैं पृथ्वी की किडनी। अब ये पृथ्वी की किडनी पहले क्यों कहला रहे हैं आप ये समझो। किडनी हमारे शरीर में क्या करता है? किडनी हमारे शरीर के जो वेस्टेज हैं, जो अशुद्धियाँ हैं, उनको फिल्टर करके शरीर से हमारे बाहर निकालता है। ऐसे इस धरती पर जो वेस्टेज हैं, जो अशुद्धियाँ हैं, उनको साफ करने की जिम्मेदारी इन वेटलैंड्स की है। तो जो पानी होता है, जो गंदा पानी होता है, गंदे पानी को शुद्ध पानी के रूप में बदलने का काम आर्द्र भूमियाँ करती हैं। तो आर्द्र भूमियाँ हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। इतनी ज्यादा महत्वपूर्ण है बच्चों कि इसको हम किडनी कह रहे हैं। एसएससी, यूपीएससी, यूपीपीसीएस तमाम परीक्षाओं में मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है ये इकोसिस्टम का, इन्वायरमेंट का, कि पृथ्वी की किडनी हम किसे कहते हैं, वो आर्द्र भूमि है। इसके बाद एक चीज और यहाँ आर्द्र भूमि के बारे में जानना, जब आर्द्र भूमि इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है तो इसको बचाना है, और इसको बचाने के लिए दुनिया के सभी देश 1971 में एक कन्वेंशन करते हैं या समझौता करते हैं जिसको रामसर कन्वेंशन कहा जाता है। तो 1971 में कन्वेंशन होता है जिसका नाम होता है रामसर कन्वेंशन, और इस कन्वेंशन का जो होस्ट करने वाला सिटी होता है वो रामसर नाम का सिटी ही होता है। और ये जो रामसर सिटी है या शहर है ये ईरान नाम के देश में स्थित है। तो 1971 में रामसर कन्वेंशन होता है ईरान के रामसर शहर में, और शहर के नाम पर ही हम लोगों ने इसका नाम रामसर कन्वेंशन रखा।
और इसके बाद दुनिया के तमाम देश इस कन्वेंशन पे साइन करते हैं, इस कन्वेंशन में शामिल होते हैं और जो भी इस कन्वेंशन में एग्रीमेंट्स होते हैं, टर्म्स कंडीशन बनते हैं, उन सारे टर्म्स कंडीशन को सारे के सारे देश धीरे धीरे फॉलो करते हैं। इंडिया भी इसमें शामिल होता है और इंडिया क्या करता है, जब इसमें शामिल होता है तो वो अपने बहुत सारे स्थानों को, बहुत सारी आर्द्र भूमियों को इसमें लिस्ट कराता है। या एक तरीके से ये कह लो कि ये संस्था जो है रामसर कन्वेंशन, ये खुद इंडियन वेटलैंड्स को इसमें स्टेटस प्रदान करता है। तो दुनिया में सारे देशों में ढेर सारे रामसर स्थल हैं, इनको हम लोग रामसर स्थल कहते हैं। कि जो रामसर स्थल हैं इनका मतलब होता है कि आर्द्र भूमि वाले स्थान, और इनको बचाने के लिए पूरा का पूरा जो वर्ल्ड है एक तरीके से काम करता है संयुक्त रूप से मिलकर। और इस समय भारत में आर्द्र भूमि का इतना चर्चा क्यों हो रहा है, उसका रीजन बच्चों ये है कि रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है और पाँच नई आर्द्र भूमियों को इस साइट में ऐड कर दिया है। तो अभी आपसे अगर पेपर में करंट अफेयर में पूछते हैं कि करेंटली इंडिया के पास कितने रामसर साइट्स हैं, तो वो है अस्सी। अस्सी रामसर स्थल इंडिया में हो गए हैं। पहले कितने थे? पचहत्तर थे, और अभी रिसेंटली कितने स्थलों को जोड़ा गया है? पाँच स्थलों को जोड़ा गया है। और एक चीज यहाँ पे मैं और आपको बता दूँ, इंडिया का सबसे ज्यादा रामसर साइट वाला जो स्टेट है वो तमिलनाडु है। काफी दिनों तक उत्तर प्रदेश टॉप पोजीशन बनाया हुआ था, लेकिन फिलहाल इसको रिप्लेस किया है तमिलनाडु ने। जब पचहत्तर इनकी संख्या पहुँची थी उसी समय से तमिलनाडु इस समय इंडिया का सबसे ज्यादा रामसर साइट वाला स्टेट बना हुआ है। इसके बाद बच्चों एक चीज और आप यहाँ पे जानना कि ये जो रामसर साइट्स हैं इनको बचाने के लिए पूरी दुनिया में अवेयरनेस भी फैलाना है, क्योंकि ये भाई किडनी है और किडनी खराब हो जाएगा तो आदमी मर जाता है, तो अगर पृथ्वी की किडनी खराब हो जाएगी तो पृथ्वी पर भी दिक्कत हो जाएगी। तो इसको बचाने के लिए हर साल दो फरवरी को बच्चों याद रखिएगा, दो फरवरी को हम लोग मनाते हैं इंटरनेशनल वेटलैंड्स डे। और इसी इंटरनेशनल वेटलैंड्स की थीम यहां पर क्वेश्चन में पूछा था, जिसका नाम है आर्द्र भूमि और मानव कल्याण। तो कितना आप देख लो कि वेटलैंड्स आपके ह्यूमन बीइंग के लिए या मानव कल्याण के लिए कितना बेहद जरूरी है, वो आप यहां पर देख रहे हैं। इसके बाद कुछ चीजें और यहां पर हैं जो मैं आपसे अभी चर्चा करूँगा इस टॉपिक से संबंधित। तो आप ये देखना बच्चों, यहां पर इस बार की थीम यहाँ पे था। और भारत में ये जो करंट अफेयर का क्वेश्चन बन रहा है कि भारत में अभी कितनी नई आर्द्र भूमियों को जोड़ा गया है, तो ये जो नई आर्द्र भूमियाँ हम लोग यहाँ पे जोड़ रहे हैं वो पाँच हैं, और इससे इनकी संख्या कितनी हो जाती है अस्सी, जो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। अब ये पाँच नए स्थानों के नाम आपको बिल्कुल ये नोट करना है। स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो, स्क्रीनशॉट लेकर भी इसको सेव कर सकते हो, नहीं तो आप अपने नोटबुक में इसको नोट कर लेना। कराई वेट्टी पक्षी अभ्यारण्य और लॉन्गवुड सोला रिजर्व वन, ये तमिलनाडु के दो नए वेटलैंड्स हैं जो रामसर साइट्स में शामिल किए गए हैं। इसके अलावा अंक समुद्र पक्षी संरक्षण और अघनाशिनी मुहाना तथा मगधी केरे रिजर्व संरक्षण, ये आपको जो है कि कर्नाटका में मिलेगा। तो ये पाँच नाम आपको याद रखना है और बहुत ज्यादा जो है कि इंपॉर्टेंट है। बच्चों अगला क्वेश्चन जो है हमारा यहाँ पर वो है सूरजकुंड शिल्प मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो भारत मेलों का देश कहलाता है बच्चों। हम लोग जब छोटे छोटे थे तो गांव में, हमारे गांव के पड़ोस गांव में बहुत सारे मेले लगते थे और हम लोग खूब मेला देखते थे, आप लोग भी देखते होंगे। तो भारत में इतने मेले लगते हैं कि आप समझ लीजिए कि इसको कंट्री ऑफ फेयर्स भी कहते हैं हम लोग, कि मेलों का देश है ये बिल्कुल। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में इंडिया का एक बड़ा फेमस मेला होता है सूरज कुंड का मेला। और ये सूरज कुंड का जो शिल्प मेला है, जहां पर कुछ जो लोकल चीजें हैं या जो एक तरीके से कह सकते हो हैंडीक्राफ्ट है। हैंडीक्राफ्ट का मतलब बच्चों होता है जो हाथ से बनाई हुई लोकल चीजें होती हैं। तो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स इस वाले मेले में खूब सारे जो है कि आपको देखने को मिलेंगे, आप यहाँ परचेज कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। तो ये जो सूरजकुंड शिल्प मेला है हर साल कहां पर आयोजित होता है? सूरजकुंड कई जगह है, गुड़गांव में भी है, नोएडा में है, फरीदाबाद में है, गाजियाबाद में है। तो किस सूरजकुंड का मेला सबसे ज्यादा फेमस है यहाँ पर? तो वो बच्चों फरीदाबाद, याद रखिएगा सूरजकुंड फरीदाबाद में यह मेला हर साल लगता है। इसके अलावा यहाँ इसके इस मेले के बारे में और कुछ चीजें आपको मैं बता रहा हूं कि जैसे ये इस बार सैंतीसवां सूरजकुंड शिल्प मेला था जो भारत सरकार ने आयोजित किया था। इसका जो उद्घाटन हुआ बच्चों, इसका उद्घाटन 2 फरवरी को भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा किया गया था और ये 18 फरवरी तक रहेगा मेला। तो 2 फरवरी से लेकर 18 फरवरी के बीच यह मेला इस बार चलेगा। और ये बार बार मैं कह रहा हूं कि हरियाणा के फरीदाबाद में ये जो है कि मेला लगाया जाता है। अच्छा, ये मेला एक सूरज कुंड नाम का तालाब है, उसी के आसपास इसको जो है कि लगाया जाता है, तो इसीलिए इस मेले का नाम भी सूरज कुंड पड़ जाता है। ये जो सूरज कुंड नाम का तालाब है, इसका जो निर्माण कराया था तोमर वंशीय राजा, तोमर नाम आप बहुत सुने होंगे, और तोमरों के बारे में कहा जाता है कि यही तोमर जो है कि दिल्ली बसाने वाले राजवंश हैं। तो तोमर राजवंश बहुत फेमस है, दिल्ली के आसपास एरियाज में ये फैले हुए थे। तो तोमर राजवंश में एक राजा था सूरजपाल, और इसी सूरजपाल ने इस जलाशय का या इस तालाब का निर्माण कराया था, जिसका अर्थ होता है सूर्य की झील। सूरज कुंड का मतलब है सूर्य की झील। इसके अलावा इस मेले में दक्षिण एशिया, अफ्रीका, यूरोप से ज्यादा से लगभग 20 से अधिक देश यहाँ पर आए, मतलब उनके जो पार्टिसिपेंट थे इसमें भाग लिए। और उसके बाद ये जो मेला है एक तरीके से इंडिया के कल्चरल डाइवर्सिटी को डिनोट करती है, कल्चरल डाइवर्सिटी को रिप्रेजेंट करती है। और अगर हम इस मेले में कभी चले गए बच्चों, आप याद रखना, मौका अगर मिले तो एक बार जरूर जाइएगा। इससे आपको इंडिया की जो कल्चरल वैरायटी है वो बहुत ज्यादा आपको यहाँ पे समझ में आएगी, और डिफरेंट टाइप्स के जो है कि यहाँ पे आपको आर्किटेक्ट। और जो अगला क्वेश्चन है, उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है जो इसरो के गगनयान मिशन से पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी? तो पहले तो ये जान लो कि हम लोगों का एक बहुत बड़ा महत्वाकांक्षी जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है गगनयान। और इस गगनयान को हम लोग जो लॉन्च करने का जो टारगेट टाइम रखे हैं वो 2025 रखे हैं। तो 2025 में तो हमको किसी हाल में इसको करना ही करना है। अगर हम इसको 2024 में भी कर सकते हैं तो कर लेंगे, लेकिन फिलहाल इसका जो टारगेट है गगनयान मिशन का, जो इंडिया लॉन्च करेगी इसको, वो 2025 तक करेगी। तो 2025 से पहले यानी इस साल 2024 में अभी इसरो ने ये अनाउंस किया है कि गगनयान से पहले हम एक महिला अंतरिक्ष रोबोट को लॉन्च करेंगे, वो जाकर स्पेस में यानी अंतरिक्ष में चीजों को समझेगी या एक तरीके से जो मानव के अनुकूल जो दशाएं हैं उसको पहले वहां पर जो है कि चेक किया जाएगा इस रोबोट के माध्यम से। तो ये जो रोबोट है उस रोबोट का क्या नाम है? क्या नाम उसका? व्योमनाट है तो नहीं, गगनयात्री नहीं, एस्ट्रोनाटिला नहीं। उसका जो सही आंसर है बच्चों वो व्योम मित्र है। इस व्योम मित्र नाम का जो रोबोट है ये महिला रोबोट है, पहले तो ये जान लेना। और ये व्योम मित्र जो शब्द डिजाइन किया इसरो ने, ये संस्कृत का शब्द है और संस्कृत के दो शब्दों से मिलकर ये बना हुआ है। व्योम का मतलब होता है आकाश और मित्र का मतलब होता है दोस्त या फ्रेंड। तो इससे मिलकर ये शब्द बना हुआ है और ये आकाश या अंतरिक्ष में जाएगा और वहां पर मानव के रहने लायक माहौल का जो है कि जायजा लेगा। इस व्योम मित्र नामक महिला रोबोट को लॉन्च किया था इसरो ने ही। इसरो ने इसको बनाया था 2020 में। 2020 में इसरो के द्वारा ये महिला रोबोट निर्मित हुई थी और संभवतः 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में यानी कि फरवरी मार्च होते होते इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। इसकी जानकारी इसरो के अध्यक्ष, इसरो के जो अध्यक्ष हैं सोमनाथ, सोमनाथ के द्वारा ये जानकारी साझा की गई है और इन्होंने बताया है कि इसरो बहुत जल्दी इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करेगा और उसके बाद फिर हम लोग गगनयान पर काम करेंगे। इसरो भारत की एक बहुत महत्वपूर्ण संस्था है अंतरिक्ष से रिलेटेड। इसका नाम है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। पूरी दुनिया में अगर जितनी तेजी से किसी संस्था ने डेवलप किया है तो वो हमारा इसरो है। इसरो आज के डेट में अंतरिक्ष के क्षेत्र में अपना बहुत बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है। दुनिया के तमाम देश आते हैं और इसरो से अपने सैटेलाइट लॉन्च करवाते हैं, वो भी सस्ते कीमतों पर। तो इसरो कॉमर्शियल मार्केट में भी एंट्री कर चुका है। दुनिया के अनेक देशों के सैटेलाइट पैसे पर, रेंट पर वो लॉन्च कर रहा है। साथ में इंडिया अपने तो सैटेलाइट लॉन्च करता ही है। इंडिया के बहुत सारे पॉपुलर जो उसके स्कीम मतलब वो शेड्यूल थे या जो उसके टारगेट थे, जैसे मंगलयान, मंगलयान बहुत पॉपुलर हुआ था। मंगलयान इसलिए पॉपुलर हुआ था बच्चों कि मंगलयान भारत दुनिया का पहला ऐसा देश बना था जो मंगल ग्रह पर पहले अटेम्प्ट में ही सफलतापूर्वक अपना जो है कि वहां पर क्या किया था, लॉन्चिंग कर दिया था। इसके पहले मंगलयान पे और देश पहुंचे थे लेकिन वो कई अटेम्प्ट के बाद पहुंचे थे। भारत दुनिया का पहला देश बना था जो पहले ही अटेम्प्ट में मंगलयान पे पहुंचा। चंद्रयान, चंद्रयान पे भी हम लोग पहुंचने के लिए दो तीन अटेम्प्ट लिए, फाइनली दो इस साल चंद्रयान थ्री से हम लोग चंद्रमा पे भी पहुंच गए। दो अटेम्प्ट में अनसक्सेस रहे थे लेकिन तीसरे अटेम्प्ट में हम चंद्रमा पे भी पहुंच गए। तो अंतरिक्ष में जाने के लिए हमारा गगनयान भी तैयार है। आदित्य एल वन काफी पॉपुलर इस वो हमारा प्रोजेक्ट है इसरो का, जिससे हम सूर्य की पे पहुंचने की बात करेंगे। तो ढेर सारे इसरो के यहाँ पे टारगेट्स हैं। इसरो के बारे में एक चीज और जानिएगा, इसरो का जो स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1969 में और इसका जो हेडक्वार्टर है बच्चों वो बेंगलुरु में है। तो बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर, स्टैब्लिशमेंट 1969 और इसका हेड सोमनाथ। ये तीन चीजें आप स्टैटिक में याद रखिएगा। इसके अलावा गगनयान मिशन कब तक लॉन्च हो सकता है भारत में? 2025 तक। तो इससे पहले हम लोग कौन सा लॉन्च करेंगे? व्योममित्र को अंतरिक्ष में भेजेंगे। व्योममित्र है क्या? यह एक महिला रोबोट है, 2020 में यह बनकर तैयार हुई है और अब इसको 2024 में लॉन्च किया जाएगा। बच्चों अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है, फरवरी 2024 में उपभोक्ताओं को सीधे सब्सिडी वाला चावल उपलब्ध कराने के लिए सरकार द्वारा लॉन्च किए गए ब्रांड का नाम क्या है? तो आप तो पहले ये जान लो कि इंडिया में ये वर्ड बहुत ज्यादा चलता है और ये वर्ड है क्या, हर व्यक्ति इस वर्ड से वाजिब होता है, इसको कहा जाता है सब्सिडी। और बहुत लोगों को तो पहले ये पता होना चाहिए कि सब्सिडी का हिंदी जो अर्थ होता है उसको अनुदान कहते हैं। तो ये अनुदान पहले होता क्या या सब्सिडी होता क्या है? हमारे डेली लाइफ में जो यूजफुल चीजें हैं जिसको हम डेली कंज्यूम करते हैं, उस कंजम्पशन बास्केट से कुछ ऐसी वस्तुएं जिन पर सरकार अपनी तरफ से कुछ रियायत देती है। सब्सिडी का मतलब होता है कीमतों में रियायत, और ये जो रियायत होती है ये सरकार देती है अपनी तरफ से कस्टमर के बिहाफ पर पैसा पेमेंट करके। जैसे आप इसको ऐसे समझ लो कि अगर हम पेट्रोल एक्चुअल में अगर हम खरीदते हैं तो हो सकता में अगर हम खरीदते हैं तो हो सकता है कि सऊदी अरब हमको पेट्रोल डेढ़ सौ रुपए लीटर का दे, लेकिन हमको डेढ़ सौ रुपए लीटर में तो नहीं खरीदना पड़ रहा है, हम पेट्रोल को कहीं ना कहीं सौ रुपए के आसपास खरीद रहे हैं। तो पर लीटर पे जो पचास रुपए का जो अलग से पेमेंट है, एक्स्ट्रा पेमेंट, यही सब्सिडी कहलाती है जो गवर्नमेंट हर व्यक्ति के लिए पे कर देती है। तो सब्सिडी इंडिया में बहुत ज्यादा पॉपुलर वर्ड है और ये बहुत ज्यादा न्यूज में बना रहता है। भारत में सबसे ज्यादा जो पॉपुलर सब्सिडी है वो एलपीजी सब्सिडी है, आपने इसका तो नाम सुना ही होगा। एलपीजी सिलेंडर्स बहुत महंगे मिलते हैं, सरकार जनता के लिए इस पर कुछ सब्सिडी देती है। पहले तो आ, इस समय जो है कि जैसे कि मान लीजिए सौ रुपए के आसपास, डेढ़ सौ रुपए के आसपास सब्सिडी मिल जा रही है। कभी-कभी ये जब इंटरनेशनल मार्केट में एलपीजी महंगा होता है तो उसको वो कम भी, भी कर देते हैं। तो फिलहाल हमारा यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि चावल पर भी ऐसी एलपी सब्सिडी दी जाएगी और चावल को बिल्कुल लोवेस्ट प्राइस में, ये मानकर चलिए कि इंडियन गवर्नमेंट कह रही है कि हम ट्वेंटी नाइन रुपीज पर केजी के हिसाब से सेल करेंगे। तो चावल की जो कीमत होने वाली है ये उनतीस रुपए प्रति किलो होने वाली है और इस ब्रांड का जो नाम होगा वो नाम होगा बच्चों भारत राइस। तो हमारा जो इंडियन गवर्नमेंट का जो एफसीआई है, एफसीआई कह रही है कि हम भारत राइस नाम का एक ब्रांड बना रहे हैं मार्केट में, उसको लॉन्च भी हम लोग कर दिए हैं और आप जाकर डायरेक्ट आप उनतीस रुपए पर केजी के हिसाब से इसको खरीद सकते हैं। इसके बारे में कुछ चीजें और आपको मैं पहले यहाँ पे दिखा दूं। यहाँ पे बच्चों आप देखना।
जिसे केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल गोयल ने उपभोक्ताओं को सीधे सब्सिडी वाला चावल उपलब्ध कराने के लिए नई दिल्ली में भारत राइस ब्रांड लॉन्च किया है। चावल पांच और दस किलो के पैक में उनतीस रुपए प्रति किलो के रेट से आपको मिलेगा। सरकार सस्ती कीमतों पर राशन उपलब्ध कराने के लिए प्रतिबद्ध है। इंडियन गवर्नमेंट सस्ती कीमत पे राशन उपलब्ध कराने के लिए प्रतिबद्ध है और उसके तहत 21 करोड़ लोग, सॉरी इक्यासी करोड़, 81 करोड़ इंडियंस को फ्री में राशन डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। इसके साथ ही अब आपने अभी मोदी सरकार लोकसभा चुनाव को देखते हुए इसको अनाउंस कर दिया है कि ये जो स्कीम है फ्री राशन का, ये हम लोग पांच साल के लिए और एक्सटेंड कर रहे हैं। तो अगले पांच साल तक फिर से भारत के इक्यासी करोड़ लोगों को फ्री में राशन मिल, मिलने वाला है। फ्री में राशन का मतलब है कि यहाँ पे जो है कि पर यूनिट फाइव केजी के आसपास राशन आपको मिलेगा। तो यहाँ पर एक चीज और समझिएगा बच्चों, कार्यक्रम के दौरान चावल ले जाने वाले वाहनों को हरी झंडी दिखाई गई, जो विभिन्न एजेंसियों के माध्यम से उपभोक्ताओं को वितरण का संकेत देते हैं। एफसीआई पहले चरण में नाफेड, एनसीसीएफ और इन सब के साथ मिलकर चावल उपलब्ध कराएगा। तो जो केंद्र सरकार की जो केंद्रीय संगठन है एफसीआई, जिसकी बात बार-बार होती है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, इसी की जिम्मेदारी है इस चावल को उपलब्ध कराना, इसको स्टोर करना। साथ ही ये भारत राइस ब्रांड जो है ये पांच किलो और दस किलो के पैकेट में रखा जाएगा। चावल के बारे में एक चीज और आप याद रखना बच्चों, यहाँ पे जो चावल होता है ये पूरे दुनिया का और पूरे भारत का सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। फूड क्रॉप, जिस फसल को हम खाते हैं उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है पूरी दुनिया में चावल है और भारत में भी चावल है। और चावल का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला जो देश है वो चाइना है, इस समय टॉप कंट्री बना हुआ है। और इंडिया का जो स्टेट है चावल प्रोडक्शन में वह वेस्ट बंगाल है। लेकिन छत्तीसगढ़ जो स्टेट है वो इतना ज्यादा चावल की प्रोडक्टिविटी रखता है या चावल के खेती में वहां के लोग इतना ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं कि इसको rice bowl of the India कहते हैं, भारत के चावल का कटोरा या भारत के धान का कटोरा। ये कौन सा स्टेट कहलाता है? छत्तीसगढ़ कहलाता है। कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। फिर से दो तीन जानकारी आप याद रखिएगा। विश्व में चावल सबसे ज्यादा चीन पैदा करता है, भारत में चावल सबसे ज्यादा वेस्ट बंगाल पैदा करता है, लेकिन छत्तीसगढ़ को कहा जाता है चावल का कटोरा या धान का कटोरा। और पूरे भारत में गेहूं की तुलना में सबसे ज्यादा जो खाया जाने वाला क्रॉप है, फसल है, वो हमारा खाद्यान्न के रूप में चावल ही है। तो चावल को जनता तक सस्ते दाम पर उपलब्ध कराने के लिए भारत राइस जो है कि ब्रांड जो है।
लॉन्च किया गया है। बच्चों एक और बहुत खतरनाक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, भारत म्यांमार सीमा पर मुक्त आवाजाही व्यवस्था। ये जो बच्चों मुक्त आवाजाही व्यवस्था है, इसको ध्यान से समझिएगा, इसको फ्री मूवमेंट रिजीम कहते हैं, fmr. इसका जो फुल फॉर्म है fmr का, फ्री मूवमेंट रिजीम, यानी कि मुक्त आवाजाही व्यवस्था का उद्देश्य क्या था। पहले तो आप ये जान लो कि ये न्यूज में आ गया, और ये न्यूज में इसलिए आया क्योंकि भारत सरकार ने इस व्यवस्था को खत्म कर दिया, कहा कि फ्री मूवमेंट रिजीम हम खत्म कर रहे हैं। और इस रिजीम को बनाया कब गया था, इस व्यवस्था को, इस व्यवस्था को बनाया गया था 2018 में। दोनों देश की सरकारों ने मिलकर अपने बीच के जो द्विपक्षीय व्यापार था, द्विपक्षीय व्यापार को और तेजी से, बाइलेटरल ट्रेड को और तेजी से बढ़ाने के लिए इस व्यवस्था को बनाया था। और इसका मेन टारगेट यही था कि दोनों देश बिना दस्तावेज के, बिना दस्तावेज का मतलब बिना वीजा के एक दूसरे के क्षेत्र में 16 किलोमीटर तक की अनुमति उनको आने जाने की रहेगी। तो इसका जो मेन उद्देश्य था, जैसे अगर आपसे एग्जाम में currentaffairs में क्वेश्चन आता है fmr क्या है, तो यह भारत और म्यांमार के लोगों को बिना दस्तावेजों के एक दूसरे के क्षेत्र में 16 किलोमीटर तक जाने की अनुमति देना है। दोनों देशों का व्यापार थोड़ा सा तो इंक्रीज किया इससे, लेकिन इसका नकारात्मक प्रभाव भारत में बहुत ज्यादा देखने को मिला। उसका रीजन क्या था, 1643 किलोमीटर की लंबी सीमा म्यांमार हमारे साथ साझा करता है, और म्यांमार की सीमा पर भारत के राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम हैं। इन राज्यों में से सबसे ज्यादा मणिपुर के रास्ते अवैध स्मगलिंग हो रही है। अवैध स्मगलिंग में ड्रग्स हो गया, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गई, इसके अलावा जो है कि जाली नोट या फर्जी करेंसीज जो है, नकली नोट हैं और हथियार हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, लिकर है, शराब है, ये सब जो है कि नॉर्थ जो ये म्यांमार या उधर के और भी जो देश हैं उन देशों से होते हुए इसी फ्री बॉर्डर रिजीम का फायदा उठाते हुए इंडिया में एंट्री कर रहे हैं। इसी से भारत सरकार परेशान थी और भारत सरकार ने रिसेंटली ये अनाउंसमेंट कर दिया है कि हम इस व्यवस्था को क्या कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं। प्राथमिक उद्देश्य क्या है? बाजार में धन आपूर्ति को विनियमित करना और मूल्य मुद्रा स्फीति का मुकाबला करना, ऑपरेटिंग बैंक दरें निर्धारित करना, बैंकों के लिए धन की उपलब्धता बढ़ाना या उपभोक्ता मांग को प्रोत्साहित करना। तो पहले तो आप ये जान लो कि रेपो रेट होता क्या है। यहां पे आपके सामने क्वेश्चन में दिख रहा है रेपो रेट।
रेपो रेट को कहते हैं रीपर्चेज ऑप्शन। रीपर्चेज, इसका फुल फॉर्म एक बार एसएससी ने पूछ रखा है तो आप इसको जरूर जानना, रीपर्चेज ऑप्शन। रीपर्चेज ऑप्शन एक ऐसा रेट होता है जिसपे कोई भी कॉमर्शियल बैंक सेंट्रल बैंक से अपने शॉर्ट टर्म के नीड्स के लिए लोन ले सकता है। तो पहले तो आप ये जान लो कि इंडिया में बहुत सारे बैंक्स हैं जिनको हम कॉमर्शियल बैंक्स कहते हैं। तो ये जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं लाइक एसबीआई हो गया या पीएनबी हो गया या फिर अन्य जो एचडीएफसी वगैरह का आप नाम सुनते होंगे, इन सारे बैंकों को पैसे की जरूरत पड़ती है और ये अपने जरूरत के लिए किससे उधार लेने जाते हैं, तो ये आरबीआई के पास उधार लेने जाते हैं। तो आरबीआई इनसे शॉर्ट टर्म के लिए पैसा इनको देता है और इनसे उस पर एक रेट वसूलता है, उसी रेट को कहा जाता है रेपो रेट। तो रेपो रेट क्या हुआ, एक लाइन में डेफिनेशन समझ लेना। जब केंद्रीय बैंक आरबीआई अन्य वाणिज्यिक बैंक जैसे एसबीआई को उसके अल्पकालीन, यहां पे जरूरत याद रखना, लंबे समय के लिए पैसा नहीं मिलने वाला है रेपो रेट पे, रेपो रेट पे जब भी पैसा मिलेगा शॉर्ट रन के लिए मिलेगा। तो अल्पकालीन जरूरतों के लिए जब वो उधार देता है आरबीआई एसबीआई को, जिस रेट पर देता है उस रेट को हम कहते हैं रेपो रेट। इस रेपो रेट का सबसे बड़ा जो टारगेट होता है वो बाजार में मनी सप्लाई को रेगुलेट करना। बच्चों, मनी सप्लाई ज्यादा है कम है या कंट्रोल में है, उस पूरी चीज की जो निगरानी होती है, इन सारे फैक्टर्स की निगरानी करने की जिम्मेदारी आरबीआई की होती है, क्योंकि आरबीआई को जाना जाता है as a controller of money market. तो भारत का जो मनी मार्केट है, जिसको हम मुद्रा बाजार कहते हैं, उस मुद्रा बाजार को रेगुलेट करने का जो काम होता है वो आरबीआई करता है। और आरबीआई इस रेगुलेशन को अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के तहत क्या करती है, कंट्रोल करने की कोशिश करती है। यहां पर एक चीज और जानिएगा कि जब धन आपूर्ति को वो रेगुलेट करेगी आरबीआई, तो उससे प्राइस इन्फ्लेशन, जो मूल्य मुद्रा स्फीति है, उसको कंट्रोल करने की एक बहुत ज्यादा जो है कि चांसेस बन जाता है। तो जब हम मनी को कंट्रोल करेंगे तो उससे प्राइसेस अपने आप कंट्रोल हो जाएंगी। वो कैसे होंगी उसको और मैं यहाँ पे थोड़ा सा समझा देता हूं। आप एक चीज याद रखना बच्चों, हमेशा किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर कीमत बढ़ती है तो उससे उपभोक्ताओं को परेशानी होती है। कीमत बढ़ने से हमेशा उपभोक्ता जो है कि परेशान होते हैं, यानी उपभोक्ता को क्या होता है, नुकसान होता है।
और जो उत्पादक होते हैं, जो प्रोड्यूसर होते हैं, इनको क्या होता है, इनको फायदा होता है। तो प्रोड्यूसर हमेशा ये चाहते हैं कि इन्फ्लेशन यानी कि कीमत बढ़े, लेकिन उपभोक्ता कंज्यूमर चाहते हैं कि इन्फ्लेशन न बढ़े, प्राइस न बढ़े। अब कंज्यूमर्स की संख्या ज्यादा है, 90% हर देश में कंज्यूमर्स ही होते हैं, जस्ट 10% के आसपास प्रोड्यूसर्स होते हैं। तो इसीलिए सरकार भी क्या चाहती है कि प्राइसेस का एक बैलेंस बना रहे, ना तो ये बहुत तेजी से प्राइस भागे ना तो बहुत ज्यादा कम रहे, एक बीच में रहे कि दोनों को क्या रहे, फायदा रहे। तो इसी रेगुलेशन को करने के लिए वो प्राइसेस का जो कंट्रोलिंग होता है उसको वो अपने मॉनेटरी पॉलिसी के तहत करता है। और मॉनेटरी पॉलिसी का जो सबसे बड़ा हथियार होता है बच्चों, वो रेपो रेट होता है। अब रेपो रेट में वो क्या करता है, जैसे मान लीजिए मनी सप्लाई अगर इकोनॉमी में बढ़ानी है, अगर आरबीआई चाहती है कि हम मनी सप्लाई इकोनॉमी में बढ़ा दें, अब मनी सप्लाई से देखिए क्या होगा, मनी सप्लाई जैसे ही बढ़ेगा तो लोगों की इनकम बढ़ जाएगी, और जब इन लोगों की इनकम बढ़ेगी तो लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी। यहां पे याद रखिएगा, तो परचेजिंग पावर बढ़ेगी या यहां से डिमांड बढ़ जाएगी, और जब डिमांड बढ़ेगी तो ऑलरेडी यहां पे प्राइसेस हाइक करेंगी। तो एक चीज याद रखना, मनी सप्लाई और प्राइसेस के बीच में पॉजिटिव रिलेशन होता है, और जब जब आरबीआई मनी सप्लाई इंक्रीज करती है, पंप करती है इकोनॉमी में, तब तक प्राइसेस भागती हैं। दूसरी तरफ अगर आरबीआई मनी सप्लाई को कम करती है, इसका मतलब है जो नॉमिनल इनकम है कंज्यूमर्स की वो कम होगी या प्रोड्यूसर्स की कम होगी, जिससे परचेजिंग पावर या फिर डिमांड ऑलरेडी कम होगी थोड़ी बहुत, और उससे फिर प्राइसेस भी क्या होंगी, रिलेटिवली कम होंगी। तो बच्चों यहां पे ये देखना, अब मान लो अगर जैसे आपसे पूछा जाए कि इकोनॉमी में आरबीआई मनी सप्लाई बढ़ाना चाहती है तो वो रेपो रेट के साथ क्या करेगी, तो मनी सप्लाई कौन बढ़ाएगा, मनी सप्लाई कॉमर्शियल बैंक्स बढ़ाएंगे। कॉमर्शियल बैंक्स के पास जितना पैसा होगा उतना वो मार्केट में फेंकेंगे, तो कॉमर्शियल बैंक के पास पैसा आएगा कहां से, आरबीआई से आएगा, और आरबीआई इनको पैसा देगा किस पे, रेपो रेट पर देगा। तो अगर रेपो रेट बच्चों ज्यादा हो तो इसका मतलब है ये कम पैसा लेंगे। तो मनी सप्लाई करने के लिए हमेशा रेपो रेट को गिराना पड़ता है, याद रखना। जैसे ही रेपो रेट गिरेगा, मनी यहाँ पे आरबीआई जो ब्याज ले रहा है, जैसे ही वो बोलेगा मैं कम लूंगा, सारे बैंक लूटने के लिए चले जाएंगे वहां पे, लूट कर वो लाएंगे, फिर वो कहां पर डालेंगे, मार्केट में डाल देंगे, फिर मार्केट में वो सारा काम हो जाएगा। तो याद रखिएगा, अगर मनी सप्लाई इकोनॉमी में ज्यादा है, प्राइसेस ज्यादा है, इसको काउंटर करने के लिए आरबीआई को रेपो रेट को क्या करना होगा, कम नहीं करना होगा, क्योंकि कम करने से तो ये ऑलरेडी और बढ़ जाएगा। तो आरबीआई को क्या करना होगा, बढ़ाना होगा। तो एक लाइन में आप समझ लेना, अगर इकोनॉमी में मनी सप्लाई ज्यादा है, प्राइसेस ज्यादा है, तो रेपो रेट को हमेशा बढ़ाने की कोशिश करता है सेंट्रल बैंक। और यदि रेपो मनी सप्लाई इकोनॉमी में कम है, प्राइसेस कम हो रही हैं तो वहां पर वो चाहता है कि लोगों की इनकम बढ़े, और इनकम बढ़ने के लिए वो मनी सप्लाई बढ़ाने की कोशिश करेगा और उसके लिए वो रेपो रेट को कम कर देगा, जिससे सस्ता लोन बैंकों को मिलेगा, फिर वो सस्ता लोन आगे प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा बच्चों कुछ चीजें और यहां पे देख लेना, ये न्यूज में आखिर रेपो रेट आया क्यों, तो उसके बारे में भी थोड़ी सी बात करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक क्या करती है कि एक मॉनेटरी पॉलिसी लॉन्च करती है, और मॉनेटरी पॉलिसी में इस बार भी उन्होंने क्या किया है कि लगातार छठी बार 6.5% पर इसको फिक्स रखा है। तो लगातार छह बार से मॉनेटरी पॉलिसी यही कर रही है कि वो रेपो रेट को स्टेबल बनाए हुए है। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया में जो कंट्रोलिंग सिस्टम है प्राइस को लेकर वो काफी जो है कि बैलेंस पोजीशन में है, क्योंकि अगर रेपो रेट बढ़ाता तो इसका मतलब ये हो जाता कि कहीं ना कहीं मनी सप्लाई ज्यादा है, महंगाई चल रही है, तो मनी सप्लाई कम कर दो। और अगर रेपो रेट को गिराता तो इसका मतलब ये होता कि मनी मार्केट में मनी नहीं है, मनी पंप करने की जरूरत है। लेकिन छह बार से लगातार इसको फिक्स करने का मतलब है कि कहीं ना कहीं मनी सप्लाई के मुद्दे पर हमारी इकोनॉमी काफी बेटर पोजीशन में है। एक चीज और याद रखना कि आरबीआई हर दो महीने पर बच्चों एवरी टू मंथ्स पे मॉनेटरी पॉलिसी को लॉन्च करती है, और इस मॉनेटरी पॉलिसी को लॉन्च करने के लिए छह मेंबर्स की एक कमेटी होती है, और ये जो छह मेंबर्स होते हैं इसमें तीन मेंबर्स आरबीआई की तरफ से होते हैं और तीन मेंबर्स जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से होते हैं। तो यहां पर आप देखना कि ये जो मुद्रास्फीति को छह चार प्रतिशत के लक्ष्य से ऊपर बने रहने के कारण छह सदस्यीय मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के फाइव वन बहुमत से निर्णय लिया गया। तो भाई ऐसा है कि मॉनेटरी पॉलिसी जो भी हो ना हो वो तो एक अलग चीज है। हमारे यहाँ एक कहावत है कि अगर आप डेवलपमेंट चाहते हो तो आपको थोड़ी बहुत महंगाई तो जरूरी है। आप महंगाई एक्सेप्ट नहीं करोगे तो आप जो है कि बिल्कुल विकास में नहीं हो। तो प्राइसेस का बढ़ना तो जरूरी है, लेकिन अब ये नहीं कि प्राइसेस बहुत तेजी से बढ़ जाए। तो यहां पे सरकार कह रही है कि हमारा जो खुदरा मुद्रा स्फीति है या जो खुदरी खुदरा महंगाई है वो चार प्रतिशत पे लगातार बनी हुई है या उससे ऊपर है, तो इसीलिए हमको इसको बढ़ाने या घटाने की जरूरत नहीं है। और छह लोगों में से ये जो रिजल्ट आया है फाइव वन के रेशियो में आया है। एक लास्ट यहाँ पे फिर से डिफिनेशन समझ लेना। देखिए यहाँ पे जो मैंने पहले ही डिफिनेशन समझाया था, रेपो दर वह ब्याज दर है जिस पर बैंक अल्पकालिक तरलता अंतराल को संबोधित करने के लिए आरबीआई से धन उधार लेते हैं। टेक्निकल डिफिनेशन है, मैं बिल्कुल आसान भाषा में बताया था। आरबीआई अल्पकालीन जरूरतों के लिए अन्य वाणिज्यिक बैंकों को जिस रेट पर उधार देता है उसको हम रेपो रेट कहते हैं।
बच्चों यहां पर अगला क्वेश्चन है कि आदि महोत्सव 2024 का प्राथमिक उद्देश्य क्या है। पहले तो आप ये जान लो कि आदि महोत्सव है क्या। तो आदि महोत्सव बच्चों जो है कि वो जनजातियों के कल्चरल हेरिटेज में और ज्यादा इंप्रूव करने के लिए और ज्यादा उसको समृद्ध बनाने के लिए एक बड़ा प्रोग्राम है जो हर साल हमारा जो मिनिस्ट्री है ट्राइब से संबंधित और एक ट्राइब से संबंधित एक संस्था है ट्राइफेड, ट्राई, ये दोनों मिलकर इसको होस्ट करती हैं या फिर इसको जो है कि आयोजित करती हैं। आदि महोत्सव 2024 इस बार जो है कि आयोजित हुआ था। इसका जो डेट है वो 10 फरवरी से लेकर 18 फरवरी तक रहा और इसका जो होस्टिंग प्लेस था जिसको यहाँ आयोजित किया गया था ये नई दिल्ली में किया गया था, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में। तो इसको मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में आयोजित किया गया आ, नई दिल्ली में। और इसके अलावा एक चीज याद रखना कि आदि महोत्सव 2024 का जो सबसे प्राइमरी जो आ, उसको कह सकते हो कि एम या फिर टारगेट है वो हमारे ट्राइब्स के कल्चरल डाइवर्सिटी को और ज्यादा इंप्रूव करना। इसके बाद बच्चों जो अगला क्वेश्चन हम लोगों का है यहां पर, विश्व पुस्तक मेला 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? तो नई दिल्ली में विश्व पुस्तक मेला का आयोजन प्रगति मैदान। बच्चों एक चीज याद रखना कि अगर पुस्तक मेला से संबंधित क्वेश्चन आ रहा है तो वो प्रगति मैदान में ही आयोजित होता है। तो इसका सही आंसर है प्रगति मैदान। इसके अलावा एक चीज और ये जानना कि जो नेशनल जो वर्ल्ड बुक फेयर है ये नई दिल्ली में आयोजित हो रहा है और इसमें इसका जो डेट है वो 10 से 18 फरवरी के बीच ये भी है। तो आदि महोत्सव भी 10 से 18 फरवरी के बीच चलेगा और विश्व पुस्तक मेला भी 10 से 18 फरवरी के बीच आयोजित किया गया। तो बच्चों ये आज की जो वीडियो हम लोगों ने शूट किया है ये फरवरी महीने की बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण। तो बच्चों आज की जो वीडियो में हम लोगों ने जितने क्वेश्चन सबमिट किए थे उन क्वेश्चंस को एक बार फिर से मैं बस आपके सामने स्क्रीन पे ला रहा हूं और आप फास्टली रिवाइज कर लीजिएगा इनके आंसर्स। जैसे झारखंड का नया मुख्यमंत्री कौन बना? तो चंपई सोरेन। इसके अलावा किस राज्य ने 2024 खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी की है? तो वो है बच्चों तमिलनाडु। इसके अलावा अगला जो क्वेश्चन एक मैंने और लिया था, विश्व आर्द्रभूमि दिवस की थीम क्या है? तो आर्द्रभूमि और मानव कल्याण। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमने यहां पे लिया था, सूरजकुंड शिल्प मेला हर साल कहां पर आयोजित हो रहा है? तो ये फरीदाबाद हरियाणा में आयोजित किया गया। इसके अलावा बच्चों उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम पूछा था currentaffairs में जो गगनयान मिशन के पहले अंतरिक्ष में जाने वाली है, उसका नाम था व्योम मित्र। इसके अलावा बच्चों यहाँ पे फरवरी 2024 में ही उपभोक्ताओं को सीधे सब्सिडी पर जो चावल लॉन्च की जा रही है देने की, उस चावल का नाम है भारत राइस।
भारत म्यांमार की सीमा पर मुक्त आवाजाही के लिए जो फ्री बॉर्डर रिजीम व्यवस्था थी या फ्री मूवमेंट रिजीम व्यवस्था थी, उसको हम लोग खत्म कर दिए हैं। उसका टारगेट था एक दूसरे के क्षेत्र में 16 किलोमीटर की मुक्त आवाजाही। रेपो रेट क्या होता है बच्चों, एक और क्वेश्चन इसमें हमने शामिल किया था। रेपो रेट वो रेट होता है जिसपे सेंट्रल बैंक अन्य वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालीन जरूरतों के लिए पैसा उधार देता है। इसके अलावा यहाँ पर एक क्वेश्चन हमने और शामिल किया था, आदि महोत्सव 2024 का मेन टारगेट क्या था? तो आदि महोत्सव ट्राइब से संबंधित है, तो ट्राइब्स के कल्चरल हेरिटेज को और ज्यादा इंप्रूव करने के लिए, पावरफुल करने के लिए हम लोग इसको कर रहे हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है, नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो वो प्रगति मैदान में किया गया। एक बार फिर से बच्चों, आप इस वीडियो के साथ जो भी क्वेश्चन आपके साथ थे, अदर्स जो मैंने जानकारी दी उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, नोट बना लीजिएगा और हमारे साथ ऐसे ही लगातार जुड़े रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो जरूर इस पर लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि आपकी तैयारी और अच्छे से हम लोग इसमें जुड़े रहें आपके साथ। धन्यवाद।